दोस्तों, मेरी उम्र लगभग तीस साल है और इन तीस सालों में मैंने बहुत सारी फ़िल्में देखी, लेकिन रियलिटी बेस मैंने कुछ ही फ़िल्में देखी हैं जो वाकई में रियल थी, रियलिटी थी। और बात करूं मैं नक्सलिज्म की, तो नक्सलिज्म पर अब तक मैंने सिर्फ़ दो ही फ़िल्म देखी हैं जो मुझे नक्सलिज्म का सही चेहरा बताती है। एक विवेक रंजन अग्निहोत्री की फ़िल्म आई थी बुद्धा एंड ट्रैफ़िक जाम, और अब जाके आई है Bastar. Buddha and traffic jam बात करती है शहरी नक्सलिज्म की, जो अर्बन नक्सल्स हैं, और बस्तर जो बात करती है बेसिकली वो रूरल नक्सली की जो जंगलों में है, बीहड़ों में है, और साथ में कवर करती है शहरी नक्सलियों को भी। अब आप सोचोगे शहरी नक्सली क्या होते हैं? शहरी नक्सली भाई साहब वही होते हैं जो मीडिया में बैठे हैं, तंत्र में बैठे हैं, सिस्टम में बैठे हैं, बॉलीवुड में बैठे हैं, जुडिशरी सिस्टम में बैठे हैं, इवन पॉलिटिक्स में पॉलिटिशियन जो बैठे हैं। इस फ़िल्म में एक सीन भी है जहाँ पर कॉमरेड, नक्सलियों का जो नेता कॉमरेड होता है, बोलता भी है, हमें अगर सत्ता पे राज करना है, देश पे राज करना है, तो हमें सिस्टम में घुन की तरह घुसना होगा, और उसके लिए हमें चाहिए जुडिशरी सिस्टम, उसके लिए चाहिए मीडिया, उसके लिए चाहिए पत्रकार, उसके लिए चाहिए बॉलीवुड, और उसके लिए हमें चाहिए भारतीय राजनीति, इंडियन पॉलिटिक्स। और अब यकीन मानो इन सारी चीजें जितनों का नाम इसने लिया है और रियलिटी में हमें वो दिखती भी है। चाहे बॉलीवुड ले लो, बॉलीवुड में अब तक नक्सलिज्म से दो ही फ़िल्म बनी है और बॉलीवुड का इतिहास सौ साल से है। अब सोचो कि नक्सलिज्म में ये क्या चीज छुपाते हैं और क्या चीज दिखाते हैं। इसके बाद आ जाओ पॉलिटिक्स में। पॉलिटिशियन बेसिकली सारी बात पे एक ही चीज को घेरेंगे, सरकार को। मतलब अगर बस्तर में छिहत्तर जवान मारे गए तो इसमें सरकार की गलती है, उनकी गलती नहीं है जो नक्सली है, उन पे कोई बात नहीं करेगा, चाहे वो मीडिया में बैठे पत्रकार हो, चाहे बॉलीवुड हो। और इसके बाद फैसला कोई जाता है ना, कोई केस जाता है सुप्रीम कोर्ट में, तो आप यकीन मानो सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं वो पहले ही तय होते हैं कि इनका जो फैसला है किसके फेवर में जाने वाला है, और उसके बावजूद केस लड़ा जाता है फॉर्मेलिटी के लिए। सुप्रीम कोर्ट के लास्ट के दस आप ऐसे फैसले उठा के देखो और उसमें खुद आपको पता लग जाएगा कि ये सुप्रीम कोर्ट, ये कोर्ट और ये कहाँ कंप्रोमाइज है। कभी तो कभी ये लगता है कि सुप्रीम कोर्ट आम आदमियों के लिए नहीं है, वहां पर सिर्फ बेल दी जाती है, बड़े बड़े घनघोर अपराधियों को सिर्फ बेल मिलती है वहां पर। आप, आप खुद ही सोचो कितने जघन्य क्राइम होते हैं भारत में, आज तक किसी को फांसी की सजा हुई है? वो आतंकी की बात छोड़ दो, वो एक्सेप्शनल केस था, लेकिन यहाँ पर जज कच्चे दिल के हैं, वो फांसी की सजा दे ही नहीं पाएंगे, वो एवरी सिंगर हैज फ्यूचर करके छोड़ देंगे, और वहां तो बिल तो खैरात मिलती है। तो यहाँ पर ये सारी बातें रिलेटेबल हो जाती है जब वो कामरेड यहाँ चारों का नाम, चारों संस्थाओं का नाम लेता है, चाहे वो मीडिया हो, जुडिशरी सिस्टम हो, बॉलीवुड हो, पत्रकार हो या फिर पॉलिटिशियंस हो, ये अपनी अपनी जगह पे इनके लिए बैटिंग तो करते ही हैं, ये केस छुपा नहीं है देखो। और ये फिल्म बताती है कि ये नक्सलिज्म सिर्फ जंगलों तक सीमित नहीं है, ये बहुत नज़दीक है, आपके हमारे बहुत नजदीक। ये फिल्म और क्या कहती है, रिव्यू करेंगे बस्तर द नक्सल स्टोरी का। नमस्कार, मैं हूं संजय और स्वागत है मेरे चैनल पे Filmi Raid पे। बस्तर द नक्सल स्टोरी ये बेसिकली फिल्म माओ को एंगल से दिखाया गया है। बस्तर में घट रही घटनाओं को सबसे ज्यादा अगर कहीं दुख पहुंचता है, अगर कोई मरता है रोज, तो बस्तर की माए। और साथ में यह भी दिखाता है कि नक्सलिज्म एक बहुत ही बड़ा एक इंडस्ट्री है, इसमें खरबों रुपए का इन्वेस्टमेंट होता है और खरबों रुपए इससे कमाए जाते हैं। ये फिल्म काले को काला और सफेद को सफेद सबटल फॉर्म में बिल्कुल सपाट कहती है, बिल्कुल सूक्ष्म रूप से कहती है, इसमें कोई लाभ लपेट नहीं। सबसे पहले आपको बता दूं फिल्म का प्लॉट क्या है। फिल्म का प्लॉट माओ को एंगल से दिखाया गया है, चाहे वो रत्ना हो, चाहे इधर आ जाओ आप नीरजा माधवन, ये दो माएँ हैं जिनके एंगल से ये फिल्म की कहानी पूरी नरेट की गई है। जंगलों में रह रही रत्ना, जिसका पति इसलिए सिर्फ मार दिया गया है क्योंकि वो भारत का तिरंगा फहरा दिया है और भारत के कानून में उसकी आस्था है, और साथ में उसका लड़का भी जंगली नक्सली उसको ले गए। और साथ में इधर आ जाओ नीरजा माधवन के एंगल से, ये भी प्रेग्नेंट है, लेकिन इस वक्त अपने होने वाले बच्चे का मुंह ना देख के उसको मुंह देखना है जंगल में रह रहे हजारों बेटों और उसकी माओ के मुंह की तरफ। ये एक नैतिक जिम्मेदारी वो पुलिस वाली आईपीएस नीरजा माधवन अपने कंधों पर लेके चलती है। तो बेसिकली ये कहानी दो माओ के एंगल से है। और वहीं पर बात करें जंगल में रह रही रत्ना पाठक, जिसके आदमी को मार दिया गया है, सिर्फ मारा ही नहीं गया है, झंडा फहराने के एवज में उसके दोनों हाथ काट लिए गए हैं, बंदूक होते हुए भी उसको कुल्हाड़ी से हर एक अंग बत्तीस टुकड़ों में काटे गए हैं। ये जंगल है, जंगल में भारत का एक कानून तो है लेकिन जंगल में लागू नहीं होता। यहाँ पर एक पैरेलल चल रहा है कानून है जहां पर नक्सलियों के अपने खुद के कानून हैं। पति की हत्या के बाद रत्ना जल रही होती बदले की आग में। अब उसको बदला लेना है लंका रेड्डी से। और लंका रेड्डी कौन है? इस फिल्म का मेन विलन जो नक्सली है, जिसकी मंशा है पूरे भारत पे अपना राज कायम करना, लाल सलाम वालों का कम्युनिस्ट की सरकार लानी है। जी हाँ, ये वही कम्युनिज्म है जो भारतीय राजनीति में पाई जाती है सीपीएम, और ये वही कम्युनिज्म है जो स्कूलों और कॉलेजों में पाई जाती है जेएनयू जैसे में। ये बाहर कितने सॉफ्ट, कितने गुलाबी गुलाबी होते हैं वो आपने टीवी पे देखा है, लेकिन ये कितने हिंसक, कितने ब्रूटल, कितने वहशी, कितने भेड़िए होते हैं, ये आपको जंगलों में जाके देखना होगा। जो ये फिल्म हमें बताती है, आपको जंगल जाने की जरूरत नहीं है। तो रत्ना का यहाँ पर एकमात्र ध्येय, एकमात्र एम है लंका रेड्डी को मारना, अपने पति का बदला लेना। और वहीं पर आज आईपीएस नीरजा माधवन जो पेट से है, लेकिन उसको बस्तर के जंगलों से नक्सलिज्म मुक्त करना है, जहां वो जंगलों में एक्सट्रीम लेवल पे काम करती है, बियॉन्ड द पॉलिटिक्स काम करती है। लेकिन इसके लिए चैलेंज सिर्फ नक्सलिज्म नहीं है, इसके लिए चैलेंज पॉलिटिक्स है, पॉलिटिशियंस है, जुडिशरी सिस्टम है, और इसके चैलेंज मीडिया है। तो इन सारे बड़े बड़े घनघोर चैलेंजेस होते हुए नक्सलिज्म को कैसे खत्म कर पाएगी, ये फिल्म आपको डिटेल में बताएगी। इसके लिए आपको फिल्म देखना होगा। आप सबसे लड़ लोगे, लेकिन आप भारत में दो चीज़ लड़ नहीं पाओगे आप, पॉलिटिशियंस और जुडिशरी सिस्टम। यहाँ पर एक सीन है जुडिशरी सिस्टम का जहाँ पर अंग्रेजी बोलने वाली एडवोकेट होती है, वो नक्सलियों की तरफ से होती है। एक सरकारी जो फिल्म दिखाती है, सरकारी वकील सरकारी ही होता है, शुद्ध हिंदी में बात करता है, महोदय महोदय करके बात करता है, अपना पक्ष रखता है। लेकिन जो वहां पर अंग्रेजी जो मैकाले कानून से बने हुए जज हैं उसकी बात नहीं सुनेंगे, उसकी बात सुनेंगे जो फ्लुएंट इंग्लिश बोलती है, उसकी लच्छेदार बातों को लिस्टेड करते हैं, उसको सुनवाई करते हैं। ये वो न्यायपालिका है जहां पर पहले ही फैसले तय होते हैं। ये फिल्म बहुत डिटेल में दिखाती है कि न्यायपालिका कैसे काम करती है, खास तौर से आतंक और नक्सलिज्म वाले मामले में। यहाँ पर सीन दिखाया कि नीरजा माधवन का केस ज़्यादा स्ट्रोंग है क्योंकि इनके पास बहुत सारे एविडेंस हैं। वहीं पर उनके पास क्या है, कुछ नहीं, सिर्फ लच्छेदार बातें हैं, लेकिन जज अपना जजमेंट देता है नक्सलियों के फेवर में। यहाँ पर उसका जो वकील होता है सतपाल शर्मा, ये कहते हैं कि ये जो वर्डिक्ट है, जो फैसला है, ये मेरे समझ में नहीं आया, इतने साल का करियर है लेकिन मेरे समझ में नहीं आया, और उसके क्या आपको भी समझ नहीं आएगा। यहाँ पर दिखाता है कि सड़ी हुई भारत की न्यायपालिका और कंप्रोमाइज जज, बड़े बड़े वामपंथी वकीलों की रखैल बन चुकी ये न्यायपालिका कैसे फैसले देती है। चलो आप रियल लाइफ में आ जाओ, ज़्यादा दूर मत जाओ। अभी कल परसों का एक डिसीजन है ना सुप्रीम कोर्ट का इलेक्टोरल बॉन्ड पे, जहां पर सुप्रीम कोर्ट अब खुले तौर पे विपक्ष के एंगल से बैटिंग कर रही है, उनके लिए बैटिंग कर रही है। मतलब ये आप सीधा लगा लो कि सुप्रीम कोर्ट अब विपक्ष की भूमिका निभा रही है। नहीं तो आप बताओ, खुद ही बताओ, आपकी जो फंडिंग होती है इलेक्टोरल बॉन्ड में कि सबको हो रही है। इनको ये लगा था कि अंबानी और अडानी भी फंडिंग दे रखी होगी जिससे हमारा एक स्ट्रॉन्ग मुद्दा बनेगा इस वाले इलेक्शन में। और विडंबना देखो, इन्हीं दो बंदों ने कोई बॉन्ड नहीं खरीदा था। टोटल फंडिंग हुई है 1200 करोड़ का। 47% बॉन्ड जो खरीदा गया है वो बीजेपी खरीदा गया है। मतलब 47% अगर फंडिंग हुई है तो बीजेपी को हुई है, बाकी सारी पार्टियों को हुई है। उन सारी पार्टियों पर कोई बात नहीं कर रहा, सिर्फ बीजेपी पर कितनी फंडिंग हुई उसकी सब बात कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट भी मतलब आप ये लगा लो, ये चाहती है कि लोग अपना बताए ब्यौरा कि कितना बॉन्ड वो ले रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कभी नहीं बताएगी कि हमारे पास कितनी संपत्ति है। मतलब इन सारे प्रक्रिया में वो सबको इन्वॉल्व करती है और खुद को बाहर रखना चाहती है। तो रियल इंसिडेंट है ये, अभी कल परसों की बात। तो यहाँ पर आप वहां, यहाँ से और वहां से डॉट का आप कनेक्ट कर लो कि ये वही सुप्रीम कोर्ट है जो वहां पर दिखाया गया है। और इनको लगता है कि आम आदमी चूतिया है, आम आदमी को कुछ पता नहीं होता। आम आदमी को सबसे ज्यादा पता होता है, क्योंकि राजनीति भारतीयों की नसों में दौड़ती है। और सुप्रीम कोर्ट कितनी बिकाऊ संस्था हो चुकी है, कितनी कंप्रोमाइज संस्था हो चुकी है, कितनी सड़ी हुई संस्था हो चुकी है सबको पता है, खासतौर से अब जहां पर इनके एक से एक बेल मिलती है घनघोर अपराधियों को और एक से एक सुनवाई हो। इनके पास पाँच करोड़ केस पेंडिंग है, लेकिन फिर भी ये सुनवाई करते हैं ऐसे मुद्दे पे, अपना समय नष्ट करते हैं ऐसे मुद्दे पे जहाँ कोई वैल्यू नहीं, कोई औचित्य नहीं है। फिल्म स्टार्ट होते ही फास्ट पेस पे चलती है, पूरा थ्रिल ओवरटेक कर लेती है। उसके बाद तब ज़्यादा जब जहाँ पर 76 जवान मारे जाते हैं, उसके बाद आपको एक समा मात देती है। उस फिल्म में आप इतना इन्वॉल्व हो जाते हो कि आप वो सारे इंसिडेंट आप देखते हो, आपको लगता है यार ये कहानी सचमुच ये मैंने कहीं सुनी थी। और रियल में आप चाहे अखबार में सुना हो, चाहे आप टीवी न्यूज़ में सुना हो, लेकिन वो सारी घटनाएं जो है वो सारी पिरोई गई हैं, आपको रिमाइंड हो जाएगा ये घटनाएं मैंने सुनी हुई है। बात करें डायरेक्टर sudipto sen की, film Bastar the Naxal story इतिहास को एक नए तरीके से लिखने की एक कोशिश है और बहुत सुनहरी, बहुत बढ़िया कोशिश है। अपनी पिछली फिल्म से केरला स्टोरी से इन्होंने लव जिहाद को एक्सपोज किया था कि कैसे लव जिहाद होते हैं, फिर कैसे कन्वर्ट होते, कन्वर्ट किया जाता है। और मुझे लगता है कि डायरेक्टर केस स्टडी बहुत बढ़िया करते हैं, चाहे वो केरला स्टोरी पे लव जिहाद का केस स्टडी हो, चाहे अब नक्सलिज्म पे केस स्टडी हो। ये मैं केस स्टडी ही बोलूँगा क्योंकि हर एक चीज ऐसा दिखाया है वो रियलिटी से परे नहीं है, वो रियलिटी ही है। वो कहीं ना कहीं अखबारों में, न्यूज़ में वो सुनी या सुनाई जा चुकी है। और फिल्म के स्टार्टिंग में वो अखबारों की कटिंग लगाई भी जाती है, जहां आपको पता है कि सारी घटनाएं हुई हैं, तो कहानी अब इन्हीं सारी घटनाओं को पिरोएगी। और इन सारे अखबार की कटिंग की घटनाओं को बहुत ही अच्छा प्लेसमेंट दिया है पूरी फिल्म में। और मैं कहता हूँ एक बढ़िया डायरेक्शन की, बढ़िया डायरेक्टर की निशानी होती यही होती है कि आपकी फिल्म भी बन जाए और रियलिटी के करीब भी रहे। इसमें दो इंसिडेंट ऐसे हैं जो आपको अंदर से झकझोर देंगे और इसके लिए धन्यवाद देना चाहूंगा मैं sudipto sen का। चाहे वो तिरंगे के बाद वो हाथ काटने वाला सीन है और इसके बाद जलती आग में एक जिंदा बच्चे को फेंका जाना, वो इतना हृदय विदारक है, हार्ट रेंचिंग सीन है कि आप अंदर से हिल जाओगे। और आपको इसकी रियलिटी ये है कि सात आठ बच्चे फेंके गए थे। बच्चे वो भी नहीं, बच्चे जो चलते नहीं, वो बच्चे जो रेंगने वाले बच्चे होते हैं ना, स्क्रॉल करने वाले बच्चे, तो उनको फेंके गया आग में। और फेंकने वाली कोई और नहीं, एक फीमेल होती है, फीमेल नक्सली होती है। अब बताओ ना कि बच्चों को जलती आग में जिंदा फेंक के किससे लड़ाई लड़ रहे हो? एक गलीज कायरों की तरह बच्चों को मार के तुम सरकार के तंत्र से लड़ना चाहते हो? सरकार जिस दिन चाह ले उस दिन तुम एक दिन में 24 घंटे में तुम लोग खाली हो जाओगे, खत्म हो जाओगे। सरकार जिस दिन चाह ले, सरकार से पावरफुल कुछ नहीं होता। ये दो चार सीन जो sudipto sen ने बिल्कुल ब्रूटल तरीके से दिखाया है ना, आत्मा झकझोर देने वाला सीन है ये। और बात करें एक्टिंग की तो सारे जितने करेक्टर हैं बहुत ही जबरदस्त कास्टिंग हुई है, बहुत बढ़िया एक्टिंग की है। चाहे वो नीरजा माधवन का किरदार हो, adah sharma का, चाहे वो रत्ना का इंदिरा तिवारी द्वारा निभाया गया वो रोल, और उसके बाद यशपाल का सरकारी वकील और इसके बाद जो एडवोकेट बनी है, इसके बाद जो आज जो विलन बना हुआ है, ये सारे किरदार बहुत ही ज़बरदस्त है। अपने एक्टिंग से आपको मतलब कुछ एक्टर ऐसे जो रुला देंगे, कुछ एक्टर ऐसे जो आपको मतलब नफरत दिला देंगे। हर एक कास्टिंग बहुत ही ज़बरदस्त हुई है। ऐसी फिल्में सदियों में एक बार बनती हैं और ऐसी फिल्मों को मिस नहीं किया जाना चाहिए। वो भी देखें जिनका कमज़ोर दिल है, कमज़ोर दिल वाले भी इस फिल्म को देखें। मैं इस फिल्म को रेट करूंगा एट आउट ऑफ टेन स्टार। आपको फिल्म देखो और कैसे लगे आप बताओ comment बॉक्स में। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।